हेलो दोस्तों, मेरा नाम है नरेंद्र कुमार, आपका एक बार फिर से स्वागत है एजुकेशन विद मोटिवेशन में। आज दोस्तों हम बात करेंगे Interesting Facts About Japan के बारे में। दोस्तों आज मैं आपको जापान के ऐसे फैक्ट्स के बारे में बताने जा रहा हूं जिनके बारे में शायद ही आपने पहले कभी सुना हो। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, जापान की जो पॉपुलेशन है वो है तेरह करोड़ और पॉपुलेशन के आधार पर जापान दुनिया में ग्यारहवें नंबर का देश है। दूसरी चीज अगर बात करें दोस्तों, जापान के अंदर पचानवे परसेंट शहर हैं, बाकी आठ परसेंट गांव हैं जापान के अंदर। दूसरी चीज बात करते हैं दोस्तों, जापान के जो लोग हैं इनकी सबसे ज़्यादा उम्र पाई जाती है, मतलब यहाँ के जो लोग हैं सबसे ज़्यादा जीने वाले लोग पाए जाते हैं। मतलब कि यहाँ की जो औसत उम्र है, एवरेज एज है यहाँ पे एक आदमी की पिचासी साल। दोस्तों ये बहुत सुपर फिट लोग होते हैं। दोस्तों अगर फिटनेस की बात करी जाए तो जापान के अंदर जो लोग होते हैं वो इतने सुपर फिट इसलिए होते हैं क्योंकि वहाँ पे हर चीज़ के अंदर चाल चलन होता है ग्रीन टी को पीने का। दोस्तों जापान के अंदर जो कई तरीके की ग्रीन टी उगाई जाती हैं और पी जाती हैं। दोस्तों यहाँ पे ग्रीन टी का इतना क्रेज है जापान के अंदर कि यहाँ पे जो पीने वाली चाय होती है ग्रीन टी, वो तो ग्रीन होती है, इसके अलावा जो कोक पीते हैं या फिर किसी भी प्रकार की हम ड्रिंक पीते हैं यहाँ पे, वो भी हरे कलर की होती है। और तो और दोस्तों जापान के अंदर जो आइसक्रीम होती है वो भी हरे कलर में पाई जाती है। यहाँ के लोग जो है हरे कलर की आइसक्रीम खाना पसंद करते हैं। मतलब कि ग्रीन टी को इतना ज़्यादा बढ़ावा दिया जाता है जापान के अंदर, जिसकी वजह से यहाँ के लोग सुपरफिट क्वालिटी में आते हैं। दोस्तों जापान के अंदर ज़्यादातर समंदर में पाई जाने वाली चीज़ें खाई जाती हैं, जैसे कि समंदर में उगाने वाली सब्जियां या फिर सी फूड की बात करें हम तो जापान के अंदर ज़्यादातर जो खाने वाली चीज़ें वो समंदर में उगाई हुई चीज़ें खाई जाती हैं या फिर सी फूड खाया जाता है। ये भी एक कारण हो सकता है दोस्तों यहाँ के सुपर फिट होने का। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि पूरी दुनिया में पानी को बचाने के लिए बात करी जाती है कि ग्राउंड वाटर जो है, जो एडिबल वाटर है, पीने लायक पानी नहीं बता, बचाया जाता। लेकिन जापान के अंदर दोस्तों जापान काफ़ी आगे निकल चुका है, पहले से ही वो सोच चुका है इसके बारे में। आपको बता दूं दोस्तों, जापान के अंदर जो टॉयलेट्स होती हैं वो सिंकेबल टॉयलेट्स होती हैं, उनके ऊपर एक सिंक लगा होता है जिस जो हम अपना हैंड वॉश वगैरह जो भी करते हैं वो टॉयलेट के अंदर फ्लश हो जाता है पानी। मतलब कि जापान के अंदर दोस्तों ऐसी टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जाता है कि वहाँ पर पानी को बिल्कुल भी वेस्ट नहीं किया जाता है। दोस्तों जापान का मॉरल एजुकेशन इतना अच्छा है कि वहाँ पर अगर कोई इंसान किसी को टच भी कर दे तो तीन बार सॉरी बोल के जाता है। लेकिन हमारे इंडिया में ऐसा नहीं होता। आपने देखा होगा यहाँ पे लड़ने के लिए उतारू आ जाते हैं लोग। दोस्तों कमाल की बात तो ये है कि जापान की काफ़ी सारी चीज़ें ऐसी हैं जो इंडिया से मैच करती हैं। जैसे कि जापान के अंदर कभी किसी रिश्तेदार के घर पर या किसी अनजान व्यक्ति के घर पर कोई जाता है तो अपने जूते चप्पल हमेशा बाहर ही उतारता है और अपने साथ में कुछ ना कुछ उपहार के माफिक कोई ना कोई चीज़ लेके जाता है। जैसे यहाँ पे हमारे यहाँ फल या मिठाइयाँ लेके जाते हैं। दोस्तों जापान के अंदर दुनिया का सबसे बेस्ट एजुकेशन सिस्टम है। आपको बता दूं मैं, जापान का जो लिटरेसी रेट है दोस्तों वो है हंड्रेड परसेंट। वहाँ पे जो आदमी है वो सारे के सारे एजुकेटेड है। मतलब कि दुनिया में सबसे बेस्ट एजुकेशन जापान की मानी जाती है दोस्तों। दोस्तों आपको पता है कि जापान की जो एजुकेशन है वो सबसे बेस्ट क्यों है या फिर वहाँ पे हंड्रेड परसेंट लिटरेसी रेट क्यों है? क्योंकि दोस्तों वहाँ पे एजुकेशन को लेके कोई भी प्रेशर नहीं दिया जाता बच्चों पे। वहाँ पे थ्योरेटिकल नॉलेज से ज़्यादा प्रैक्टिकल नॉलेज पे विश्वास रखते हैं वहाँ के लोग। और दूसरी चीज़, वहाँ पे जिस चीज़ की, जिस चीज़ में जिस बच्चे की रुचि है उसको वही काम सिखाया जाता है। दोस्तों जापान का जो एजुकेशन सिस्टम है वो कुछ इस प्रकार है कि जिस पर हमको अमल करना चाहिए। लेकिन दोस्तों हम वहाँ की इन चीज़ों पर अमल नहीं करते हैं। हमको जापान के एजुकेशन सिस्टम से कुछ सीखना चाहिए और अपने यहाँ भी वो चीज़ फॉलो करनी चाहिए, जिससे कि हमारे देश में भी वो चीज़ें हो सकें। क्योंकि ऐसा होता है कि बहुत से बच्चे ऐसे होते हैं जो कि थ्योरेटिकल नॉलेज नहीं ले पाते हैं, रट्टू तोते नहीं बन पाते, ज़्यादा नहीं रट पाते हैं, लेकिन उनकी इंटेलिजेंस इतनी अच्छी होती है कि वो प्रैक्टिकली कोई भी अच्छा काम कर सकते हैं, अप्लायंसेस को भी समझ सकते हैं, सही भी कर सकते हैं। तो आपने देखा होगा। तो दोस्तों हमको जापान से ये एक पॉजिटिव पॉइंट जरूर लेना चाहिए। अगर आपको ये मैं अच्छा लगा हो कि कैसा एजुकेशन पॉइंट मैं आपको बता रहा हूँ तो आप प्लीज़ कमेंट में मेरे को जरूर बताएं। चलिए चलते हैं अगले पॉइंट की तरफ। दोस्तों अगर टेक्नोलॉजी की बात करें तो आपको बताने की जरूरत नहीं है, जापान की टेक्नोलॉजी दुनिया में सबसे अच्छी टेक्नोलॉजी मानी जाती है, आपको पता होगा। और वहां पर जो टैक्सीज हैं, टैक्सियों के अंदर भी दोस्तों ऑटोमेटिक गेट होते हैं वहां पर। क्या दोस्तों आपको पता है कि जापान के अंदर नूडल्स खाने का बहुत चाल चलन है? दोस्तों वहां पे जो है नूडल्स को काफी खाते हैं, मालूम है? दोस्तों जापान में माना जाता है कि नूडल्स को जो जितना सुड़क सुड़क के खाता है, जितना आवाज करके खाता है, तो ऐसा माना जाता है कि उसको वो खाना उतना ही अच्छा लगा है। चलिए दोस्तों अगले फैक्ट के बारे में बात करते हैं। दोस्तों जापान के अंदर लोगों में बहुत ज्यादा प्यार है, वहां पर कोई किसी से आपस में लड़ता नहीं है और एक दूसरे की सहायता करने के लिए खड़े रहते हैं। लेकिन दोस्तों हमारे यहाँ देखा जाए तो ऐसा नहीं है, हमको ये चीज़ भी जापान से सीखनी चाहिए। दोस्तों जापान के लोग कभी किसी बाहर के इंसान को अपने यहाँ परमानेंट रेजिडेंस नहीं देते हैं। दोस्तों अब बात करते हैं जापान में घूमने लायक कुछ अच्छी जगहों के बारे में। तो दोस्तों सबसे पहली जो अच्छी जगह है जापान में वो है माउंट फ्यूजी। दोस्तों माउंट फ्यूजी एक पहाड़ की, जैसे कि हमारे यहाँ माउंट एवरेस्ट है, इस तरीके जापान की सबसे ऊंची जगह मानी जाती है। दोस्तों घूमने के लिए एक बर्फीली पहाड़ी बहुत अच्छी जगह है माउंट फ्यूजी। अगर घूमने का आप प्लान बना रहे हैं जापान में तो माउंट फ्यूजी जरूर जाएं। दोस्तों बात करते हैं अगली जगह घूमने लायक जापान में। दोस्तों अगली घूमने लायक जगह का नाम है दोस्तों गोल्डन पेविलियन या फिर किंग काकुजी नाम है दोस्तों उसका। काफी घूमने लायक जगह है, अगर आप जाना चाहें जापान में तो काफी अच्छी जगह है। दोस्तों बात करते हैं तीसरी जगह के बारे में जो कि जापान में काफी अच्छी है घूमने के लिए। दोस्तों अगर अपने बच्चों को कभी जापान ले जाने की सोच रहे हैं तो आप वहां पर डिज्नीलैंड टोक्यो अपने बच्चों को जरूर लेके जाएं, क्योंकि वो बच्चों के लिए काफी अच्छी और इंटरेस्टिंग जगह है। दोस्तों अगली जो जगह है जापान में घूमने लायक वो है टोक्यो टावर, जो कि एक एफिल टावर की तरह है। पेरिस का जैसे एफिल टावर है घूमने के लिए, ऐसे ही वहां पर टोक्यो टावर है। दोस्तों अगर आप कभी जाएं तो टोक्यो टावर भी जरूर घूमें। अगली तो अगली जगह है जापान में घूमने लायक, जैसे कि तोडाजी टेम्पल हो गया, मियाजीमा आइलैंड हो गया, या फिर दोस्तों कुमानो नाइची ताइची नाम की एक जगह जापान में, वो भी काफी फेमस है। तो दोस्तों ये है आपके जापान के इंटरेस्टिंग फैक्ट्स। आपको ये वीडियो कैसी लगी दोस्तों कमेंट्स में मेरे को जरूर बताना। अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती हैं दोस्तों तो मेरी वीडियोस को सपोर्ट करें, इनको लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और प्लीज़ दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि अगर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करते हैं तो मेरे को भी एक मोटिवेशन मिलता है और मैं आपके लिए और इंटरेस्टिंग फैक्ट्स के साथ ऐसी वीडियोस लाता रहूँगा। आज के लिए धन्यवाद।